हेलो फ्रेंज मैं अनामिका, मेरे किचिन में आप से भी का श्वागत है फ्रेंज आज मैं अपम की रेश्पी लेकर आई हूँ ये साउथ ही इंगिन वीश है, इसे हम रवाश बनागे दिखाएंगे ये बहुत आसानी शे और फटाफट बनकर तयार हो जाता है तो हम इसे चट्मी के साथ बनागे दिखाएंगे चलिए हम बनाना फटाफट शुरू कर देते हैं अब हम बनाने के लिए हमने लिया है एक कटोडी रवा रवा से आधा हम दही लिये हैं यानि कि एक छोटी कटोडी दही एक चमच सक्कर, एक चमच नमक, इनो फूट शॉल्ट और दुरूरत के नुशाट पानी तो चलिए हम फटा-फट बेटर बना लेते हैं यहां पर हमने मेडियम स्राइज वाला मिकसर डाले रखा है इसमें हम डाल देंगे अपने रवा को अब हम इसमें डालेंगे दही अगर आपकी दही ताजी है तो आधा डालिए खटी है तो वनफोर्स डालिए नहीं तो अपम खटा हो जाता है अब हम इसमें डालेंगे पानी तो हमने जिस कटोरी से दही लिया है उसी कटोरी से एक कटोरी पानी डालेंगे और हम इसे एक से दो बाड मिक्सर जानने से ला लेंगे तो अच्चे से फिट जाएगा चलिए हम बेटर तयार किया है आप देख सकते हैं आपनी बेटर कैसी तयार हुई है तो इसकी कंसिस्टेंसी देखिए ऐसी ही कंसिस्टेंसी चाहिए हमें अपम बनाने के लिए बेटर की तो चलिए हम इसे एक बेटर में ट्रांसफर कर ले रहे हैं तो आप देख सकते हैं कितने बढ़िया अपनी अपम के लिए बेटर तयार हुआ है अब हम इसे कवर करके 10 मिनल के लिए छोड़ देंगे तब तक अपनी बेटर सेट हो जाएगी इतने में हम हटा हट अपम के दालेंगे अब हमके लिए चटनी बनाने के लिए हमने लिया है एक बॉल मुंग फली जिसे हमने रोष्ट करके छिलके हटा के साफ कर लिये हैं एक छोटा तुपड़ा अद्रक का पांचेल हडी मीर्च चारकली लहसुनकी थोड़ा सा निम्बू और नामक अब हम एक मिकसर जाल लेलेंगे तोопे हमने छोटा वाला मिकसर जाल लिया है इसे चटनी जालड़ ही बोलते हैं उसमें हम मिर्ची डाल देंगे अद्रक डाल देंगे लैसुन डाल देंगे और यो रोष्ट किया हुआ मुंग फली चटनी बनाना बहुत ही आसान होता है पर खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है श्वाद के नुशार हम नमक डाल लेंगे एक बार हम इसे ड्राइ फिश लेंगे फिर पानी डाल के भीस के आपको दिखाएंगे तो आप देख सकते हैं कितनी बढ़ियां अपनी चट्मी तयार हुई है अगर आपको जादा पतला करना है तो थोड़ा सा पानी और एड़ किजिए नहीं तो ये अपनी परफेक्ट मुंखली की चट्नी बनके तयार हो गई है तो आप देख सकते हैं कितनी बढ़ियां अपनी मुंखली की चट्नी बनकर तयार हुई है इससे अकम खाने में बहुत ही मज़ा आता है इतना टेश्की लगता है कि एक बार आप बनाएंगे तो बार बार बनाने को मन करेगा फाइनली हम इसमे निम्बू निचोड लेंगे तो यहाँ पे हम आधी निम्बू निचोडेगे आपको ज़्यादा खटा चाहिए तो ज़्यादा डालिए लेकिन आधी निम्बू इनओफ होदा है इसके लिए तो यह हम चमच सेँ मिक्स कर ले रहे हैं तो हम ऐसे चटनी तो मिक्स टर लेंगे, निम्बू डालने के बाद चटनी और निखड के आता है, टेश तो अच्छा लगता ही है, तो हम चटनी तयार के लिए, चलिए हम अपना बेटर शेट कर ले रहे हैं, तो आप देख सकते हैं, पहले से थोड़ा सा अपनी रवा का बे इनो डालने के बाद हम इसे एक ही डाइरेक्शन में ऐसे फ्रेटेंगे, तो आप देखेंगे कि इसमें बहुत साड़ा जाग जैसा उठेगा, यानि कि इसमें एर आ जाता है, आप ध्यान से देखिए कैसे ये बावस भाड़ रहे हैं, तो आप देख सकते हैं, हमने इनो ड फ्रेंच, हमने गायच पर एक फ्राइ पर पैन को हमें अच्छे से गरम कर लेका है और फ्रेंफ को हमें ऊपर कर लेकैर बाद डालेंगे, तो यहां पर हम एक चम्मच बेतर लिएं और इसमें हम डालेंगे, यह आटो में पैल जाए अपना अपमका सेपु ले लेका इसे हम तो हम बेटर डाले हैं तो इसमें पैसे बावल्स फुटेंगे यही अपनी अपम की पहसान होती है तो ध्यान से देखिए चारों तरफ ऐसे बावल्स आने शुरू हो गये हैं और हमें इसे श्लोख लेम पे तक तक पकाना है जब तक उपर वाली बेटर अपनी शूख न कभर करके आधी मिनट के लिए छोड़ देंगे इसमें ज्यादा टाइम नहीं लगता है तो आप एक बड़ फिर से देख लीजिए कितने बढ़ियां अपनी बावल्स आ रही है अपम में हम आपको दिखाने के लिए खुला पका रहे हैं आप जभी भी पकाईए तो इसे चुकी है इसमें अच्छे से जाली आ गया है तो यहीं अपनी पर्फिक्ट अपम की पहचान है अब हम एक इस पेचला की मदब से इसे भीरे भीरे ऐसे उठा लेंगे इसमें हमने बेकूल तेल नहीं डाला है जड़ा सा भी नहीं अगर आप आइडन की तावा पे बना रही है तो उसमें हलका सा तेल डालिए फिर तेल को नीले कपरे से पोच के और उसमें वेटर डालिए तो ऐसे ही अपम तयार होगा तो फ्रेंज आप दुश्रा अपम ही देख लीजिए कितने बढ़ियां जालीदार तयार हुई है तो ऐसे ही हम सभी अपम बनाएंगे एक बार अपने दिख से देख लीजिए तो चलिए हम इसे डिशाउट कर लेते हैं तो फ्रेंज आपने देख लिया अपम बनाना कितना आशान है और खाने में तो बहुत टेश्टी और हेल्दी होता है तो फ्रेंज इस रेस्पी को आप भी जरू ड्राइब कीजिए अच्छी लग कि अपने होता है और खाने हैं उरू खाने हैंग से शाएब कीजिए और हम घसे चाएब कीजिए और हिएवर्स पाने पार खाने हैंगर खाने हैं?